हेलो काई साथ हम बात करेंगे Redmi Note 8 के MIUI 11 के Top New Hidden Features के बारे में तो दोस्तों ये है Redmi Note 8 और Xiaomi Media की तरफ से इस डिवाइस के लिए 11.0.2.0 का latest table update रोल आउट कर दिया गया है और आप यकीन मानिए इस update के साथ यार काफी सारे hidden features देखने को मिल जाते हैं तो सभी hidden features के बारे में आज की इस वीडियो में आपको detail में बताऊंगा और साथ में आपको app drawer के बारे में बताऊंगा vlog mode focus mode काफी सारे hidden features के बारे में बताऊंगा तो आज की ये वीडियो आप सभी के लिए काफी जादा important होने वाली है तो बिलकुल आप इसे end तक देखते रहे हैं और सबसे पहले वीडियो को like कर दीजिए और channel को subscribe करके बेल एकन को press कर दीजिए तागि Redmi Note 8 में कोई भी new update आए तो उसकी information सबसे पहले आपको मिल जाए तो guys अगर बात करी जाए features के बारे में तो सबसे पहले चलते है settings में about phone में यहाँ पर आप देख सकते है device model आपको Redmi Note 8 मिल जाता है MIUI वर्जेन आपको latest मिलता है 11.0.2.0 का यह आपका Android Pie के उपर base है जबकि Android security patch level आपको latest मिलता है 1 November 2019 का जो क्यार काफी अच्छी बात है अगर हम चलें यहाँ पर system update में यहाँ पर आप देख सकते है what's new में काफी लंबा चोड़ा change लोग यहाँ पर mention किया गया है लेकिन मापको इस update के direct कुछ highlighting features के बारे में बताऊंगा दोस्तो Redmi Note 8 device के लिए सबसे पहला update roll out किया गया था 11.0.1.0 का जिसमें की कुछ bugs होने की वज़े से उसको यहाँ पर अभी suspend कर दिया गया है और अभी आपको direct 11.0.2.0 का update मिलने वाला है तो जीने अभी तक MIUI 11 का update नहीं मिला है तो इनके लिए यह सारे features नहीं है लेकिन जीने 11.0.1.0 का update मिल चुका है तो इनके लिए यह features पुराने हो सकते हैं लेकिन यह वीडियो आप सभी के लिए काफी जादा important होने वाली है क्योंकि यहाँ पर मैं आपको कुछ ऐसी important hidden tips and tricks के बारे में बताऊंगा जो कि आपकी day to day life में काफी जादा useful होने वाली है तो सबसे पहला change आपको settings में sound and vibration में मिल जाता है इसका पूरा का पूरा design आपको change देखने को मिलता है phone ringtone alarm sound के अंदर आपको कुछ नई sound add देखने को मिलेंगे weather sounds यहाँ पर add कर दिये गई है यहाँ पर आप देख सकते है notifications के अंदर भी कुछ latest sounds यहाँ पर add किये गए है natural sounds यहाँ पर add किये गए है जो कि सुनने में काफी अच्छे लगते है and all ringtones के अंदर भी काफी सारे sounds यहाँ पर add कर दिये गए है तो आप अपने accordingly इसे choose कर सकते है इसका layout यहाँ पर change कर दिया गया है next change guys आपको उपर status bar में देखने को मिलेगा मैंने अभी अपने device में कोई भी sim यहाँ पर नई डाला है and theme भी मैंने change कर ली है दोस्तो आपको अपके device में vaulti का जो sign है उपर वो आपको change देखने को मिलेगा vaulti का जो sign है वो आपको एक box के अंदर मिलेगा जो कि आप देखने में काफी अच्छा लगता है and guys यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ नए toggles को add कर दिया गया जैसे gray scale, dark mode, cast का toggle आप देख सकते हैं यह सब add किये गए हैं तो अभी आप उपर सही dark mode के feature को enable कर सकते हैं and यहीं से अगर आप चाते हैं इसे off करना तो उपर सही आप इसे off भी कर सकते हैं तो यह feature भी है कमाल का है and guys इस update के साथ कुछ important features भी missing आपको मिल जाते हैं जैसे कि आपको अपने device में app drawer का feature देखने को नहीं मिलेगा लेकिन मैंने इसे settings में home screen में जैसे आप जाओगे तो आप देख सकते हैं app drawer का feature मैंने enable करके रखा है तो app drawer के अंदर यहाँ पर आपको एक dedicated option भी मिल जाता है अगर आप चाते है background का control करना dark background चाहिए तो apply कर दीजिए तो जो background है वो dark हो जाएगा लेकिन आपको अपने आपके device में यह app drawer का feature नहीं मिलेगा तो कैसे इसे enable करना है वो मा आपको बताऊँगा तो इसलिए guys मैं आपको बोलता हूँ यह वाली वीडियो है बिल्कुल end तक देखते रही है काफी सारी hidden settings मा आपको बताऊँगा तो light पे अगर आप click करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं light यहाँ पर background हो चुका है डूपर आपको काफी सारी category मिलते है communication and entertainment, photography, tool, shopping and search भी आप कर सकते हैं अगर आपको कोई app यहाँ पर नहीं मिल रही है तो दोस्तो यह वाला feature आपको home screen में आपके device में नहीं मिलेगा तो कैसे इसको आपको enable करना है तो यह वाली वीडियो मैंने already बनाई है तो उपर i button पे यह वीडियो मैं आपको provide करता हूँ तो इस वीडियो के बाद जरूर से आप इस वीडियो को देख सकते हैं simply आपको system launcher को update कर लेना है and app drawer का feature आपका settings में आ जाएगा तो जरूर से इस वीडियो को देखिए और दोस्तो next hidden feature आपको मिल जाता है जो आपका navigation keys आप देख सकते हैं नीचे आपको आपके device में तीन navigation keys मिलेगी लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक और यहाँ पर एक छोटी सा icon को जो की person type यहाँ पर emoji वो आपको मिलता है वो enable करके रखाए यहाँ पर आपको कुछ shortcut मिल जाते है जैसे screenshot आपको लेना है simply आप इस पर click कर दीजिए screenshot यह capture करेगा अगर आपको यहाँ पर मैं चेक कराता हूँ volume को control करना है तो simply volume पर कर दीजिए यह आपका enable हो जाएगा तो दोस्तों अगर आपके हाथ छोटे हैं राजकल बड़े screen के phone यहाँ पर आ रहे हैं तो आपको उपर बार-बार यहाँ पर अपना हाथ लेकर जाना नहीं पड़ेगा आप इस पर क्लिक करके सब कुछ यहाँ पर control कर सकते हैं तो इसको enable करने के लिए simply settings में आज यह additional settings का option आपको मिलेगा और दोस्तों यहाँ पर accessibility का option आपको मिल जाता है accessibility के अंदर यहाँ पर आपको accessibility menu का option मिलेगा accessibility menu को आपको simply own कर देना है देख सकते हैं off मैंने किया है यहाँ से remove हो चुका है जैसे मैं own करूँगा तो यह आपको यहाँ पर मिल जाएगा तो आप इस feature को enable कर सकते हैं अपने Redmi Note डिवाइस में और दोस्तों next feature आपको मिल जाता है digital well-being and parental control के option के अंदर यह वाला enable करने के लिए simply आपको play store को digital well-being को यहाँ पर search कर लेना है जियां दोस्तों digital well-being को जैसे आप play store में search करोगे तो आपको थोड़ा नीचे आ जाना है एंड जो beta program उसको simply आपको join कर लेना है जैसे आप beta program को join करोगे तो आपको उपर एक update मिलेगा simply आपको उसे update कर लेना है एंड जो settings में digital well-being के अंदर आपको focus mode का option enable देखने को मिल जाएगा तो इसी process को करिए तभी आपको option मिलेगा तो अभी guys आप देख सकते हैं यहाँ पर focus mode का option है वो यहाँ पर enable हो चुका है तो किसकिस application में आपको focus mode को enable करना है तो simply उसको आप यहाँ पर select कीजिए and यहाँ पर turn on now पर click कर दीजिए and guys अभी आप देख सकते हैं जो जो application हमने enable किया था वो यहाँ पर black and white होच किया है बल्लब आप इन application को use अभी नहीं कर पाओगे is not available जिहां दोस्तों मालनों अगर आपके घर में बच्चे हैं या फिर आप नहीं चाहते कि यह person आपकी इन application को use करें तो आप इस important feature को जुरू से use कर सकते हैं आप इन application को use नहीं कर पाओगे और सारी applications को use करने के लिए simply आप इसे turn off भी कर सकते हैं और इसको आप schedule भी कर सकते हैं कि इतने time से इतने time तक यह automatically enable हो जाए तो दोस्तों I hope आपको यार यह व्याली वीडियो पसंद आ रही होगी तो काफी जादे important features मैंने find करके आप सभी को बताए हैं तो वीडियो को जुरू like कीजिए और चैनल को subscribe करके bell icon को press कीजिए और उपर आई button पर मैंने काफी सारी important videos आप के लिए यहाँ पर डाली है तो इस वीडियो के बाद जरूर से आप उन्हें भी check कर लीजिए दोस्तो next feature आपको display के अंदर यहाँ पर मिल जाता है color scheme में तो color scheme का option पहले भी बिलता था लेकिन एक नया change आपको मिलेगा यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं एक circle आपको देखने को मिलता है जैसे आप जैसे आप इस circle पे यहाँ पर blue पे ले जाओगे तो display का color blue हो चुका है red पे अगर आप ले जाते हैं तो ready यहाँ पर हो चुका green पे अगर आप ले जाते हैं तो camera में शायद आपको सही तरीके से दिखाई नहीं दे रहा होगा लेकिन जब आप इसे actual में try करेंगे तो आप देख सकते हैं जो display के color है वो आपको change देखने को मिलेंगे तो जैसा color यार आपको चाहिए तो अपने accordingly आप उस color को adjust कर सकते हैं और dark mode का option आपको पहले भी मिलता था लेकिन इसका जो layout है वो पूरा आपको change मिलेगा साथ में schedule का option मिल जाता है कितने time से इतने time तक आपको dark mode यहाँ पर enable करके रखना है तो schedule आप कर सकते हैं और dark mode यार पूरा settings में काम करता है play store में भी काम करता है file manager में and कुछ selected applications में काम करता है लेकिन पूरे smartphone में dark mode का option आपको नहीं मिला है वो आपको आगया आने वाले updates में मिलेगा next change guys आपको notifications में मिल जाता है पूरा layout आपको change देखने हो मिलता है तीन types के notifications आपको मिलेंगे आप इसे enable कर सकते है lockscreen notification तो किस किस application का आपको lock screen पर notification चाहिए तो आप उसको enable कर सकते है floating notification आपको kis application का चाहिए मतलब यहाँ पर तो आप इसे enable कर सकते है और अगर आपको notification नई चीए किसे application का simply counting टाइप यहाँ पर show करें तो notification badges में जाकर आप manually selected applications को enable करके रच सकते हैं battery and performance का layout कुछ ऐसा आपको मिल जाता है लेकिन ultra power sync mode का option अभी आपको नहीं मिलता है पर provide मैंने कर दी है next feature guys आपको settings में special feature का मिल जाता है उपर आपको game turbo mode देखने को मिलता है तो यह आपको पहले ही already मिल चुका है तो इसके बारे बात नहीं करेंगे क्योंकि replies का नए option आपको मिल जाते है तो quick reply आपका WhatsApp, WeChat and एक दो application में काम करता है तो किस-किस application में आपको WhatsApp छोटी सी window पर on करना है, use करना है तो सबसे पहले आप उन applications को enable कर दीजिए तो मैंने कुछ applications को यहाँ पर select करके रखा है example के लिए guys जैसे मैंने यहाँ पर YouTube open किया है यहाँ पर आप देख सकते हैं किसी का message आ जाता है आप gameplay कर रहे हैं या फिर camera कुछ भी आप use कर रहे है WhatsApp का अगर message आ जाता है तो छोटी सी window पर वहीं पर आप WhatsApp को use कर पाओगे आपको अपने पुराने काम को stop नहीं करना पड़ेगा तो quick reply का feature कुछ इस टाइप से यहाँ पर काम करता है अगर आपके device में quick reply का feature काम नहीं कर रहा है तो ये वाली वीडियो मैंने बनाई है how to enable quick reply तो इस वीडियो को देखने के बाद आप quick reply और मेरे channel का नाम search करके इस वीडियो को देख सकते हैं तो इसमें आपको solution मैंने बताया है दोस्तो next change आपको themes application में मिल जाता है जो wallpapers यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ नए wallpapers एड़ किये गए हैं ये आप देख सकते हैं ये सब जो उपर के आपको 7-8 wallpapers मिल जाते हैं ये सब यहाँ पर नए wallpapers एड़ किये गए हैं आपको 2-4 यही मिल जाते हैं लेकिन अभी आपको ये MIUI 11 के latest wallpapers देखने को मिल जाते हैं एड़ का इस next change आपको मिलता है एप की opening and closing speed में जो animation है वो आपको थोड़ी change देखने को मिल जाती है मैंने यहाँ पर दूसरी theme लगाई है इसलिए लेकिन जो आप आपको मिल जाता है gallery app के अंदर जैसे आप two fingers से pinch in करेंगे तो सारे photos आप मन्थली वाइस देख सकते हैं कि September में इतनी photos capture की October November में सब आप यहाँ पर देख सकते हैं तो यह वाली आपको मिल जाती है और अगर आपको यहाँ पर editing करनी है तो editing के काफी सारे options आपको मिलते हैं stickers के अंदर कुछ नए option एड किये गए है spring, summer, funneagle के कुछ नए stickers एड किये गए है तो stickers वेगारा के option आपको मिल जाते हैं और अगर मैं बात करूँ sky replacement के feature के बार में तो filters में चलते हैं आपर guys आप देख सकते हैं sky replacement का feature अभी तक enable नहीं किया गया है तो शायद से आगे आने वाले updates में sky replacement का feature आपको enable देखने को मिले and guys एक और बढ़िया feature आपको मिल जाता है मालो जो भी वीडियो अपने smartphone के camera से आपने record किये कोई भी वीडियो आप record कर सकते हैं तो three dots आपको मिल जाते हैं set video wallpaper का option आपको मिलता है तो simply आप इस पे apply कर दीजिए and अभी guys आप देख सकते हैं home screen पर जो वीडियो आपने record की थी वही wallpaper यहाँ पर live video wallpaper का यह feature है वही यहाँ पर लग चुका है MIUI 11 का highlighting feature है तो आप इसे use कर सकते हैं दोस्तो next change आपको collection and sharing मिल जाता है यहाँ पर काश्ट का option आप देख सकते हैं इसका जो layout आप वो change कर दिया गया है गर आपके घर में smart TVs है तो आप without any wire के अपने smartphone को TV के साथ connect कर सकते हैं जो भी आप यहाँ पर game चलाओगे, video चलाओगे जो भी आप चलाओगे, वही आपकी TV screen पर दिखाई देगा तो आप इस smart feature को use कर सकते हैं printing का नए option आपको मिल जाता है तो printing अगर आपके office में घर में smart printers है तो without any wire के आप printing command अपने smartphone से ही send कर सकते हैं तो यह भी आर कमाल का feature आपको मिल जाता है एंड गाइस मेरे device में आप देख सकते हैं दो extra option आपको मिल जाते हैं multiple users and ambient display का तो कैसे इसे ही मैंने enable किया तो उसके लिए आपको सबसे पहले MIUI के version पर लगातार 8-10 बारी tap करना है जब तक आप developer नहीं हो जाते इसके बाद guys आपको additional settings में आ जाना है बिल्कुल last में developers का option आपको मिलेगा and यहाँ पर बिल्कुल end में आपको option मिलेगा turn on MIUI optimization तो यह option आपको on मिलेगा लेकिन इसको आपको off कर देना जैसे आप इसे बंद कर देंगे turn on MIUI optimization को तो यहाँ पर आपको दो नई option मिलेगा multiple users का यहाँ पर आप देख सकते है you का option आपको मिलता है यहाँ पर आप अपना नाम बगरा लिख सकते है and add user में यह कुछ second space की तरह काम करता है तो एक ही smartphone दो smartphone में अगर आप use करना चाते है तो यह सब option आपको मिल जाता है and ambient display यहाँ पर आप देख सकते है option तो हमने enable किया है लेकिन यह वाला feature यहाँ पर काम नहीं करता है क्योंकि LCD panel आपको मिलता है super emulate display आपको यहाँ पर नहीं मिलते है तो ambient display तो मिला है लेकिन यह यहाँ पर काम नहीं करेगा double tap to screen to wake यह सारे option आपको मिल जाते है तो आप इन सब feature को यहाँ पर use कर सकते है और guys next feature आपको मिल जाता है यहाँ पर calculator application में जैसे आप calculator app में जाओगे तो यहाँ पर guys आप देख सकते है उपर आपको एक छोटा सा icon मिलेगा जैसे आप इस पर click करेंगे तो calculator application आपका छोटी सी window पर यहाँ पर own हो जाएगा जो कि आप इसे देख सकते हैं और आप इस calculator application को कहीं पर भी full screen पर use कर सकते हैं साथ में इसके background को भी control कर सकते हैं और जैसे आप इस पर click करोगे तो full screen पर own हो जाएगा और यह small screen पर भी आप इसे use यहाँ पर कर सकते हैं और दोस्तो camera app के अंदर आपको short video में tiktok stickers देखने को मिल जाते हैं जो कि आप देख सकते हैं बाकी devices में यह add नहीं किये गए हैं कुछ और नए add कर दिये गए हैं पहले आपको कुछ tiktok stickers मिलते थे लेकिन MIUI 11 के अपडेट के साथ कुछ और नए tik-tok stickers यहाँ पर add कर दिये गए हैं जो कि आप यहाँ पर use कर सकते हैं तो दोस्तों यह सब features आपको MIUI 11 के अपडेट के साथ देखने को मिल जाते हैं I hope आपको यह वाली वीडियो पसंद आई होगी तो आरे वीडियो को करें साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बैल एकन को प्रेस कर दीजे और मुझे आप कमेंड बॉक्स से बताइए सबसे बड़ेया फीचर आपको इस अबडेट का कौन सा लगा एंड उपर